दोस्तों सबसे पहले हमारे आस्ट्रो आर्टिस्ट एच्पी चानल को सबस्क्राइब करें और बेल आइकॉन पर क्लिक करना ना भूले ताकि आपको हमारी लेटिस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सकें क्या दिन जलने के बाद आपको भी आती है पक्षियों के चहकने की आवाज क्या संकेत है इसका पक्षियों और मनुष्यका सबंद प्राचिनकाल से ही चला रहा है वोरानिक समय में विभीन पक्षियों को अपनी महत्वपूर्ण भूमी का निवाते देखा गया है इसके अलावा उनका अध्यात्मिक महत्वभी बहुत अधिक और सभी से अलग है अपने नाजूग पंको के सहारे जमेन चोड़ कर उपर उठना खुले आकास तक अपने आवाज पहुंचाना कहीं न कहीं हमें इस बात के लिए प्रेरित करती है कि हमें भी अपनी समस्यां और भौतिक जीवन के जंजावातों से उपर उठकर अपने लिए एक नए आस्मा कुछ लोग किसी přष़ी के दिखने को अपनी लिए लगे मानते हैं तो कुछ के लिए कोई लखी पड़िया अनलकी होता है कुछ लोग मानते हैं कि यह पक्सि मृत्व प्रुकूर वज्दों की आत्मा होती है जो हमें आगे आने वाले समय के बारे में बता कर आगाहा करती ह लेकिन अगर आप उन लोगों में से हैं जिने रात को या दिन ढल जाने के बाद भी पक्सियों के चहचयाने की आवाज आती है तो वो सकता है कोई भटक के हुई आत्मा अच्छी या बुरी आपको कुछ कहना चाती है या आपको कुछ दिखाना चाती है अब वो कौन सा पक्सि है या रात के समय कौन सा पक्सि आपको पुकार रहा है ये बात अलग अलग है किन-किन तरीकों से ये पक्सि अचानक आपके सामने आ जाते है पक्सियों के रुपे फरिष्टों का आदम पक्सियों के रुपे फरिष्टे आपको या तो कोई संदेश देने के लिए आते हैं या फिर आपके बचाव हेतु आपको आगा करते हैं पक्षियों का रूप लेकर आपके घार्डियन, एंजल आपके साथ संपर्ख साधने की कोसिश करते हैं कई बार ये पक्षिय कुछ ऐसे होते हैं, जिने आपने पहले कभी भी देखा नहीं होता बहुत बार बहुत से लोगों ने अपने सपनों या परिकल्पनों में पक्सियों के रुपने अपने पूर्वजों की आत्मा को देखा है साइद इन पक्सियों के सहारे ब्रह्मान की सक्या आपको कुछ कहना चाती है हो सकता है जिन फक्सम्हों को आप अपने सपने या परी अलबनाव में देखते हैं उनका आपसे खास रिष्टा इपख्स्य एक ऐसा माध्यम् बनते है जिसके जरिये ब्रहमान को आपको अपना संदेश बताना चाहता है। को सिए अपने अपने तरीके से बहुत से चीज़ों का प्रतिगात्मक स्वरुप मने जाते हैं होने अलगलग पकसी अलगलग बात करते ही उदारह सपहत कबूतर शांति नीच का प्रतिग होते हैं रात्री में मुर्गे की बांगु को छोड़ कर अन्य सभी प्रकार के स्वर असुब माने गए हैं सारस पक्सिता जोड़ा अगर एक साथ सोर करते तो सुब माना गया है चील सक्ती और अधिगार को दर्सा दे हैं और बतक या हंस आपको बदलाओ या कभी ना समापतों होने वाले प्रेम की तरफ इसारा करते हैं हंस का दर्सल और उसकी आवाज सुनाए दे और उसके पंकों का फड़फडाना कारे सिती का घोतक माना जाता है कुछ मानताओ के अनुसार आपके घर में किसी चमगादर का आना उसके आवाज का असुब संक्यत माना जाता है बहुते कम लोग ऐसे होते हैं जिनके वपर उनकी जीवन में किसी पक्सी ने बीट की हो और अगर की भी हो तो लोग जला जाते हैं पर यह भी एक सुष संकेत माना जाता है वर्षा रूत में कवोई के जुन्ड का बिना आवाज मिकले अपने गोसले में लोटना तेज वर्षा होने का संकेत देता है तो इसके विप्रित दिन की घंगोर गटाओ, कबुत्रे के जुन्ड, आकास में उची उडान भरने के स्थान पर चुक्चा प्रुक्सों पर बैठे रहें तो उन गटाओ और विजली चमकने का कोई अर्थ नहीं होता अर्था वे घटना बीना पानी बरसाते ही हुजर जाती ही नीलकंट का सामने मिलना, उसकी आवाज सुनना या प्रगट होना कारे सिध्य और यस प्राप्ति का सुचक होता है यदि आपको इसकी आवाज सुनाए दे तो सीगरही आपको यस की प्राप्ति होने वाली है आपके रूप के हुए कारे सीगरही पूर्ण हो जाएंगे दोस्तों आपको हमारी ये जानकरी कैसी लगी हमें कमेंट बैक्स में जरूर बताए प्लीज लाइब शेयर करें आप हमारे चैनल पर नया है तो सब्क्राइब जरूर करें धन्यवाद आपका दिन सुभू हो